आज की वीडियो में हम कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे जो रिलेटेड है change in profit sharing ratio of existing partner से। हम क्वेश्चन को हमेशा की तरह पढ़ लेते हैं। A B and C were partner in a firm sharing profit and losses in the ratio of three ratio two ratio one. हमें ए बी सी तीन partner दिए गए हैं जिनका ओल्ड रेशो थ्री टू वन दिया गया है। तो हमारे पास three by six, two by six and one by six ये हमें ओल्ड रेशो देता है। आगे कहता है देयर बैलेंस शीट हमें दी गई है। बैलेंस शीट में आप अगर ध्यान से देखें तो हमें लायबिलिटी साइड में रिजर्व फंड देता है, एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड देता है। अब ये पीछे फंड लिखा हुआ है, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि ये फंड है, ये एम्प्लॉयज़ का फंड है, हमें ये कुछ नहीं करना होता। अब इसके बारे में थोड़ा सा समझ लीजिए ये है क्या। जब भी हमारे पास एक एम्प्लॉयर, एक एम्प्लॉयर गवर्नमेंट की पॉलिसी के अकॉर्डिंग होता है ये, वैसे जो एम्प्लॉयर होता है अपने एम्प्लॉय को, एम्प्लॉय को जब सैलरी देता है तो उसमें से कुछ पार्ट वो अपने पास रख लेता है, अपने पास तो नहीं रखता, गवर्नमेंट के अकाउंट में सेव कर देता है और उतना ही पैसा उसे खुद को देना पड़ता है और एम्प्लॉयज़ को ये पैसे कटने के बाद मिलता है। लेट एग्जांपल के तौर पर इस एम्प्लॉय को सैलरी जो है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये मिलती है। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को दस हज़ार रुपये देगा और दो हज़ार पाँच सौ गवर्नमेंट के अकाउंट जिसका नाम है प्रोविडेंट फंड में सेव कर देगा और उतना ही पैसा दो हज़ार पाँच सौ वो खुद से भी देगा। यानी एम्प्लॉय ने यहाँ पर एम्प्लॉय ने दो हज़ार पाँच सौ इसमें ऐड किया और एम्प्लॉयर ने भी दो हज़ार पाँच सौ। जो एम्प्लॉय है उसको फ्यूचर में पाँच हज़ार रुपये का बेनिफिट मिलेगा, बट उसकी जेब से अभी ढाई हज़ार रुपये जा रहे हैं और प्लस इंटरेस्ट। तो अगर किसी एम्प्लॉयर के पास ये पैसा है, ये वो अपने लायबिलिटी में दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि ये जो पैसा है ये एम्प्लॉय का है, इसे वो खुद डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकता, तो फ्यूचर में हम इसका कुछ भी नहीं करेंगे। अभी हमने इसका कुछ भी नहीं करना, ये हमारी लायबिलिटी है, ये एज इट इज़ रहेगी। आगे बढ़ते हैं। क्रेडिटर्स दिया गया है, फिक्स एसेट, करंट एसेट्स दिया गया है। उसके बाद हमें कहता है from first April 2017 they decided to share future profit equally. उन्होंने फ्यूचर का प्रॉफिट जो है न्यू रेशो, न्यू रेशो कहता है जो कि one is to one is to one रहेगा। फॉर द पर्पज़, और इस पर्पज़ के लिए द फ्लोविंग वर एग्रीड, और कुछ बातों पर ये एग्रीमेंट भी हुआ। गुडविल जो है फर्म की, यहाँ पर ध्यान रखिए फर्म्स की गुडविल जो है तीन लाख रुपए रहेगी। Fix asset will be depreciate, fix asset जो है टेन परसेंट से डेप्रिशिएट होगी।
Expenses of 3000 were to be paid by firm for getting the fix, uh, value of fix asset certificate. Fix asset का जो सर्टिफिकेट लेने के लिए तीन हज़ार रुपये उन्हें खर्च भी करने पड़ रहे हैं। आगे कहता है capital of the partner will be proportion. ये हमारे लिए अब तक का वो कॉन्सेप्ट है जो हमने रीड नहीं किया, स्टडी नहीं किया है। इसको हम कह सकते हैं एडजस्टमेंट इन कैपिटल। एडजस्टमेंट, ये एडजस्टमेंट का एक तरह से इंट्रोडक्शन मात्र है, ये पूरी तरह से एडजस्टमेंट नहीं है। हम आगे चलकर एडजस्टमेंट को अच्छे से पढ़ेंगे, बट इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है हम यहाँ से सीखेंगे। तो देखिए ये हमें सब कुछ दिया गया है। अब हमें क्या करना है, अब हम ये क्वेश्चन करेंगे। इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें क्या किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, तो हम ऑर्डर वाइज चलते हैं। हम पांच बेसिक बातें करते होते थे, आपको याद होगा, हम पांच बेसिक बातें करते होते हैं। सबसे पहले हम सेक्रीफाइस रेशियो और गेनिंग रेशियो निकालते हैं। दूसरा, हम accounting ट्रीटमेंट करते होते हैं, किसका, गुडविल का करते होते हैं। और फिर हम कोई रिजर्व है या फिर अकोमुलेटेड प्रॉफिट और लॉस है उनका एडजस्टमेंट करते होते हैं। अगर उसके बाद हम क्या करते होते हैं, रीवैल्यूएशन करते होते हैं, एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ की रीवैल्यूएशन करते होते हैं। और पांचवा एडजस्टमेंट करते होते हैं। एडजस्टमेंट हमेशा ही लास्ट में रहेगा। तो हम इसी ऑर्डर वाइज चलते हैं। सबसे पहले हम सेक्रीफाइस रेशियो और गेनिंग रेशियो निकालते हैं। तो हमें ओल्ड रेशियो जो है थ्री टू वन दिया गया और new ratio one is to one is to one दिया गया है। तो ए बी सी में यहाँ वर्किंग नोट में हम बना लेते हैं। हमें ओल्ड रेशियो जो है वो three is to two is to one दिया गया है, जो three by six, two by six और वन बाई सिक्स होता है। न्यू रेशियो जो है one is to one is to one दिया गया है, one by three, one by three and one by three. अब यहाँ पर इसका जो हमारे पास ए, बी और सी है, इनका हम कैलकुलेट कर लेते हैं। फार्मूला लगाएंगे हम सेक्रीफाइस रेशियो का, जो कि है old ratio minus new ratio. तो फार्मूला हम लगा देते हैं, old ratio three by six, two by six और वन बाई सिक्स है, और इसमें लेस कर देते हैं। अच्छा, एक बात और ध्यान रखिएगा, टू बाई सिक्स को आप वन बाई थ्री लिख सकते हैं। तो मैं इसको टू बाई थ्री लिख सिक्स लिखने के बजाय वन बाई थ्री लिख देता हूँ। वन बाई थ्री क्यों लिख सकते हैं, टू बाई सिक्स करें तो टू थ्री जब सिक्स होते हैं तो वन बाई थ्री ऑटोमेटिकली हो जाएगा ये, इस वजह से मैंने इसको वन बाई थ्री लिख दिया। तो यहाँ पर वन बाई ओल्ड रेशियो जो new ratio one by three, one by three and one by three है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये तो बराबर है, तो ये तो नील हो जाएगा। अब यहाँ पर एलसीएम लें तो एलसीएम हमारे पास सिक्स, यहाँ क्या हो जाएगा सिक्स जो हमारे पास है, यहाँ पर एलसीएम सिक्स आ जाता है, यहाँ पर थ्री माइनस और क्या हो जाएगा यहाँ पर टू हो जाएगा। तो यहाँ पर हम वन बाई सिक्स क्योंकि पॉजिटिव है तो ए सेक्रीफाइस कर देंगे।
दूसरा हमारे पास यहाँ पर भी हम कैलकुलेट करें तो यहाँ पर भी वन बाई सिक्स आ रहा है, ये नेगेटिव वैल्यू है तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे, सीज गेन कर देंगे। अब याद रखिएगा अगर इसने सेक्रीफाइस किया था तो इसका कैपिटल अकाउंट क्या होगा, क्रेडिट होगा। इसने गेन किया इसका कैपिटल अकाउंट क्या होगा, डेबिट होगा। ये बात आपको थोड़ा याद होगी। तो अब हम क्या करें, हमारे पास गुडविल, गुडविल क्वेश्चन में हमें दी गई है, देख रहे हैं आप, गुडविल क्वेश्चन में टोटल दी गई है थ्री, थ्री लाख रुपीज़। इस टोटल गुडविल में से हमारे पास एक, एक का पार्ट क्या होगा, एज, हम लिख लेते हैं एज शेयर ऑफ गुडविल, या फिर कह सकते हैं इसको, इसे ऐसे ना लिख कर हम कह सकते हैं A is sacrificing so his capital account will be credited by, जो तीन लाख हमारे पास टोटल गुडविल है, तीन लाख है टोटल गुडविल, इस तीन लाख का जो रहेगा हमारे पास तीन लाख का वन बाय सिक्स कर लेंगे तो जो हमारे पास आ जाता है one by six fifty thousand आ जाता है। इसी तरह जो सीज है, C, C is gaining so his capital account will be debit. कितने से होगा, तीन लाख रुपए का वन बाय सिक्स करें पचास हज़ार से होगा। इस तरह से हम फर्स्ट जर्नल एंट्री हमारी पास कर लेंगे। तो फर्स्ट जर्नल एंट्री हमारे पास क्या हो जाती है, फर्स्ट जर्नल एंट्री जो कि हमारे पास साल शुरू हो रहा है हमारा कब, एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह को। आप डेट लिख देंगे दो हज़ार सत्रह की अप्रैल एक को हम जर्नल एंट्री कर देते हैं। क्या करें, C's capital account debit to A's capital account. कितने से हमने पचास हज़ार रुपये कैलकुलेट किया है। और इस पे नरेशन लिख देते हैं, क्या किया है, ट्रांसफ़र की है ऑफ गुडविल, हमने गुडविल को ट्रांसफ़र कर दिया है। ये तो हमने गुडविल का ट्रीटमेंट किया जो फर्स्ट था हमारा, इस तरह से फर्स्ट स्टेप हमने गुडविल का ट्रीटमेंट कर लिया। अब उसके बाद हमने स्टेप में देखा ये हमारा फर्स्ट हो चुका है, सेकंड हो चुका है। हम क्या करते हैं, रिजर्व एंड अकोमुलेटेड रिजर्व जो है प्रॉफिट्स हैं उनको देखते हैं सबसे पहले। तो हमारे क्वेश्चन में रिजर्व जो है, रिजर्व फंड एक दिया गया है, सिर्फ उसी को दिया गया है। रिजर्व फंड कैपिटल क्रेडिट होता है, ये इसका क्रेडिट बैलेंस होता है, इसको ख़त्म करने के लिए इसी डेट को क्या करें, डेबिट कर देते हैं। तो हम रिजर्व fund account debit. आप इसके बारे में वीडियोस जो हैं वो हमारी प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं, मैं ऊपर लिंक में दे देता हूँ, ये ऊपर जो इन्फॉर्मेशन है उससे आप ले सकते हैं, वो देख सकते हैं। तो हम कैपिटल अकाउंट को एज कैपिटल अकाउंट क्रेडिट कर देते हैं, बीज कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देते हैं और सीज कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देते हैं। किस रेशियो में? देयर ओल्ड रेशियो में। ठीक है, हमें क्वेश्चन में कैपिटल रिजर्व देता है अठारह हज़ार रुपये। इस अठारह हज़ार रुपये को हम ओल्ड रेशियो जो क्वेश्चन में था थ्री टू और वन, थ्री टू वन में यहाँ पर ये देख रहे हैं आप, ये, ये रिजर्व दिया गया है, ये सॉरी ओल्ड रेशियो दिया गया है, इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे ओल्ड रेशियो, जो कि ओल्ड रेशियो में लिख भी देता हूँ three is to two is to one था, three by six, two by six, one by six. Transfer करें तो हमारे पास नौ हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये और तीन हज़ार रुपये आता है। इस तरह से हमने सेकंड जो है रिजर्व के लिए भी हमने कर दिया है। अब उसके बाद हमारा थर्ड स्टेप भी हो चुका है। उसके बाद हम क्या करते हैं, revaluation of asset and liability करते हैं। क्या क्वेश्चन में रिवैल्यूएशन से रिलेटेड कुछ दिया गया है? हाँ जी, कुछ दिया गया है। देखो fix asset will be depreciate. Depreciate का मतलब ये है कि हमारे पास, देखो यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है, मैं इसको पहले जो ऊपर मैंने लिखा है उसको रब कर देता हूँ और अब आपको ध्यान देने वाली बात यह है, कहते for the purpose the following were agreed. ये कंडीशंस हैं यहाँ पर, नो, ये जो डेप्रिसिएशन है ये नॉर्मल डेप्रिसिएशन नहीं है, ये कंडीशनल डेप्रिसिएशन है। यानी अगर हमारे पास profit sharing ratio चेंज होगा तो फर्नीचर फिक्स एसेट हमारी डेप्रिशिएट होगी। ये कंडीशनल डेप्रिसिएशन है, ये हमारी रिवैल्यूएशन कर रहे हैं एक तरह से हम। जो फिक्स एसेट है एक लाख पचास हज़ार से दस परसेंट यानी पंद्रह हज़ार फिक्स एसेट की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी, और पंद्रह हज़ार फिक्स एसेट की वैल्यू अगर डिक्रीज हो रही है तो हम रीवैल्यूएशन की वजह से डिक्रीज हो रही है, तो हम क्या करें ऐसे, हम क्योंकि एसेट डिक्रीज हो रही है तो फिक्स एसेट को तो क्रेडिट करेंगे, फिक्स्ड एसेट को आप क्रेडिट करेंगे, फिक्स एसेट को आप क्रेडिट कर देंगे पंद्रह हज़ार से, ये तो क्लियर है क्योंकि वैल्यू डिक्रीज होगी तो हम क्रेडिट करेंगे। डेबिट किसे कर रहे हैं? रिवैल्यूएशन को, क्योंकि रिवैल्यूएशन हमारा लॉस हो गया है और रिवैल्यूएशन हमारा नॉमिनल नेचर का अकाउंट होता है, debit all expenses and losses, तो हम इसको क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। तो रिवैल्यूएशन को हम डेबिट किए देते हैं पंद्रह हज़ार से और हम लिख देते हैं being assets, ये फिक्स एसेट है, इज डेप्रिशिएटेड बाय टेन परसेंट। हमने फिक्स एसेट को डेप्रिशिएट कर दिया है, कितने से? टेन परसेंट से डेप्रिशिएट कर दिया। तो यहाँ तक भी हमारे पास कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये हमने फर्स्ट कंडीशन हमारी पूरी कर दी है। सेकंड में कहता है expenses of three thousand were paid by the firm, firm paid कर रही है for getting the value of fix asset certificate. अब देखो जो फिक्स एसेट डेप्रिशिएट किया है उसके लिए कुछ खर्च किया है, तो ये भी खर्च रिवैल्यूएशन का खर्च है, इस ये भी रिवैल्यूएशन करने की वजह से खर्च हुआ। तो आप इसको भी आप क्या करेंगे, आप इसको भी डाल देंगे क्या, यहाँ पर रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट कर देंगे, टू बैंक कर देंगे कि तीन हज़ार रुपया हमारा खर्च हुआ है। किस में खर्च हुआ है? टू रिवैल्यूएशन एक्सपेंसेस थे, रिवैल्यूएशन करवाने के लिए हमारा कुछ खर्च आ गया है। ठीक है, अब इसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं। अभी तक रिवैल्यूएशन हमारा पूरा नहीं हुआ है, रिवैल्यूएशन में कुछ और भी रहता है। देखो कुछ और है क्या? नहीं, हमारा रिवैल्यूएशन कंप्लीट हो गया है। दो चीज़ें थी हमारी रिवैल्यूएशन में, दो दोनों चीज़ों को हमने कर दिया है। तो अब यहाँ पर ये रिवैल्यूएशन हो चुका है। रिवैल्यूएशन के बाद हम क्या करेंगे, एडजस्टमेंट। बट उससे पहले हम यहाँ पर एक चीज़ देख लेते हैं कि रिवैल्यूएशन की वजह से हमें फ़ायदा हुआ है या नुकसान हुआ है। देखो इसके लिए हमें क्या बनाना पड़ेगा, एक रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो आप एक क्या करेंगे, रिवैल्यूएशन अकाउंट बना लेंगे। ये डेबिट है, ये क्रेडिट है। अब देखिए रिवैल्यूएशन अगर डेबिट हो तो इस तरफ लिखेंगे सारी टू वाली आइटम और इस तरफ लिखेंगे सारी बाय वाली आइटम। देखो रिवैल्यूएशन में हमने देखा revaluation to fix asset, revaluation debit हुआ टू फिक्स एसेट, तो हम लिख देते हैं रिवैल्यूएशन टू फिक्स एसेट पंद्रह हज़ार से हुई थी। और रिवैल्यूएशन टू बाय बैंक हुआ था, रिवैल्यूएशन नहीं, रिवैल्यूएशन के लिए हमने आगे किया था, सॉरी टू बैंक हुआ था, तो इसमें भी टू कर देते हैं। यहाँ पर ये रब कर देता हूँ मैं, कर यहाँ टू बैंक जो कि हमारा तीन हज़ार रुपये ही था। अब याद रखिएगा रिवैल्यूएशन अकाउंट हमारा एक नॉमिनल अकाउंट है। Debit all expenses and losses, credit all income and gain. अगर कोई भी फ़ायदा होता है तो हम उसको इधर लिखेंगे, यानी एसेट का बढ़ना, लायबिलिटी का कम होना या अनरिकॉर्डेड एसेट मिल जाना, वो सारा इधर ही लिखा जाएगा। और दूसरी तरफ एसेट का डिक्रीज होना, लायबिलिटी का इंक्रीज होना या अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी मिल जाए तो वो इधर लिखा जाएगा। तो हमने यहाँ लिख दिया। ये लिखने के बाद हम बैलेंस निकाल रहे हैं, ये अठारह हज़ार रुपये है, ये अठारह हज़ार रुपये है। अगर ये समझ नहीं आ रहा तो एक और प्रीवियस वीडियोस देख लें। तो अठारह हज़ार रुपये हमारा बैलेंस रहेगा। इसको हम क्या करें, टू एज कैपिटल, टू बीज कैपिटल और टू सीज कैपिटल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। किस रेशियो में? ओल्ड रेशियो में। तो ओल्ड रेशियो में ट्रांसफ़र करें तो क्या आएगा? नौ हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये और तीन हज़ार रुपये हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इसकी जनरल एंट्री क्या बन जाएगी? हमारे पास ये क्रेडिट होगा और ये सारी डेबिट होगी। तो देखिए जनरल एंट्री हमारी बना देते हैं हम। तो जनरल एंट्री में हम कर लेंगे A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to revaluation account. तो हमने क्या किया, रीवैल्यूएशन लॉस ट्रांसफ़र किया है टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। तो जो कि अठारह हज़ार रुपये था, नौ हज़ार, छः हज़ार और तीन हज़ार रुपये हमने ट्रांसफ़र किया है और हम ये क्लोज कर देते हैं। अब यहाँ तक मुझे नहीं लगता कि आपको कुछ ऐसा है जो समझ ना आया हो। अब इसके बाद हम आगे चलते हैं। आगे चल के देखिए, अब कहता है capital of the, capital of the partners will be proportion of their new profit sharing ratio. अब न्यू profit sharing ratio क्या है? बराबर है, यानी कैपिटल भी क्या होगी? बराबर होगी। अब इस चीज़ को समझने से पहले, यानी कैपिटल में किसी प्रकार की एडजस्टमेंट करने से पहले एक नोट बना लें। एक नोट बनाएं हमेशा के लिए, ये बोल्ड में कर रहा हूं मैं। नोट क्या है? एडजस्टमेंट जो की जाएगी after all adjustment will be done in the capital, यानी जो कैपिटल में एडजस्टमेंट होगी वो भी सारी प्रकार की एडजस्टमेंट के बाद कैपिटल में एडजस्टमेंट होगी। ये याद रखिएगा। कैपिटल में एडजस्टमेंट का मतलब क्या है? कैपिटल में एडजस्टमेंट का मतलब है कि हमारे पास जो पार्टनर्स हैं, अगर हमने उनको प्रॉफिट देना है तो वो दे देंगे, लॉस देना है तो वो दे ले लेंगे उनसे। अगर उनकी कैपिटल इंक्रीज़ होती है या डिक्रीज़ होती है, जो कुछ भी होता है, हम वो सब कुछ करने के बाद यहाँ पर एडजस्ट करेंगे। तो देखिए हमारे पास हम देख रहे हैं, हमने हम मैं थोड़ा सा यहाँ पर वर्किंग नोट इसको थोड़ा रब कर देता हूँ, मैं इसको रब कर देता हूँ। देखो अब देखो, एक तरह से आप आदत बनाएं कैपिटल अकाउंट बनाने की, क्योंकि नेक्स्ट सभी क्वेश्चन में हम कैपिटल अकाउंट से करेंगे। तो यहाँ कैपिटल अकाउंट बना लेते हैं, एक छोटा सा कैपिटल अकाउंट बना लेते हैं रफ वर्क के जैसे। तो मैंने यहाँ पर ए, बी और सी तीन पार्टनर हैं, और यहाँ पर मेरे पास ए, ए, बी और सी तीन पार्टनर है, ए, बी और।
ए बी और सी, ए बी और सी। तो सबसे पहले बाय बैलेंस करें ब्रॉट डाउन। कैपिटल अकाउंट यहाँ पचास हज़ार क्वेश्चन में दिया गया है, चालीस हज़ार दिया गया है और तीस हज़ार दिया गया है। एक बात याद रखिए, मैं जो बुक फॉलो कर रहा हूँ वो डी के गोयल की बुक फॉलो कर रहा हूँ और डी के गोयल की बुक के अकॉर्डिंग ये जो क्वेश्चन है पेज नंबर न्यू एडिशन में 3.38 में और क्वेश्चन नंबर इलस्ट्रेशन नंबर जो है वो 34 दिया गया है। ठीक है, अब देखिए तो हमारे पास ये दिया गया है। अब इसमें आप क्या करें, जो partner का हमने यहाँ देख रहे हो आप, जो partner को जो कुछ भी हमने देना था, देख रहे हो सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट हुआ है और एज कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हुआ है, कितने से, पचास हज़ार पचास हज़ार से। तो हमारे पास C capital account debit to A capital, तो हम कर देते हैं टू ए कैपिटल, टू हमारे पास सीज कैपिटल ए के में लिख देते हैं पचास हज़ार और हमारे पास सी कैपिटल अकाउंट यहाँ पर देखिए हमारी जनरल एंट्री जो थी वो थी सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट, तो सी कैपिटल अकाउंट डेबिट हुआ है टू ए कर देंगे, ठीक है, टू ए होगा यहाँ पर, सॉरी ए होगा, और यहाँ पर कर देंगे बाय हमारे पास सीज कैपिटल अकाउंट और लिख देंगे यहाँ पर हम किसमें, हम लिख देते हैं ए में, ए में ये लिख देते हैं पचास हज़ार रुपये, और ये गलती से लिखा गया है, ये ए में नहीं सी में होगा, ये पचास हज़ार रुपये हम इधर लिख देते हैं। ठीक है, अब देखिए आगे हमारे पास इसके बाद हमने रिजर्व ट्रांसफ़र किया था, तो रिजर्व ट्रांसफ़र किया था तो हम रिजर्व लिख देते हैं। हमने रिजर्व ट्रांसफ़र किया था नौ हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये और तीन हज़ार रुपये। और उसके बाद हमने ट्रांसफ़र किया था रिवैल्यूएशन का लॉस, तो रिवैल्यूएशन का लॉस जो ट्रांसफ़र किया था वो नौ हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये और तीन हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किया था। ठीक है, ये सारी चीज़ें होने के बाद आप बैलेंसिंग फिगर निकालोगे। जो बैलेंसिंग फिगर निकालोगे यहाँ पर हमारे पास एक लाख नौ हज़ार है, यहाँ पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड है, यहाँ थर्टी थ्री थाउजेंड हो जाता है। हमने बैलेंस यहाँ बैलेंस निकालोगे टू बैलेंस, और ये जो बैलेंस है याद रखिएगा, ये जो बैलेंस है वो है बिफोर, बिफोर एडजस्टमेंट, जो एडजस्टमेंट हमें बोली गई है, और आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट है, यानी क्वेश्चन में जो एडजस्टमेंट दे रखी है वो पहले आप करोगे, उसके बाद जो एडजस्टमेंट क्वेश्चन में बोला गया है करने के लिए वो रहती है हमारी, यानी जो हमारे क्वेश्चन में फिर फोर्थ पॉइंट में दिया गया। तो हमारे पास बैलेंस बच जाता है, बैलेंस बच जाता है यहाँ पर वन लाख रुपीज़, यहाँ पर बच जाता है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़, और यहाँ पर फिफ्टी थ्री थाउजेंड है, और यहाँ पर बच जाएगा हमारे पास ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। ये नेगेटिव बैलेंस है।
अब हमें क्या करना है, ये कैपिटल में एडजस्टमेंट करना है, यानी कैपिटल जो है हमारी टोटल बराबर हो जाए। तो अब देखते हैं टोटल कितना है। ए की कैपिटल जो है वो एक लाख रुपए है, बी की कैपिटल जो है वो चालीस हज़ार रुपये। देखिए मैं ये ये क्यों करवा रहा हूँ, बुक में जो जिस तरह से दिया गया है वो ऐड प्लस करके दिया गया है। मैं ये क्यों करवा रहा हूँ, क्योंकि इस मेथड को आप फ्यूचर में सभी चैप्टर्स में यूज़ करेंगे, इस वजह से मैं इस चैप्टर को लेके चला हूँ। अब सी में आप क्या करें, लॉस है बीस हज़ार रुपये का, तो टोटल आपकी कैपिटल जो होती है एक लाख बीस हज़ार हो जाती है। तो सभी की कैपिटल तीन से डिवाइड कर दें तो चालीस हज़ार रुपये सभी की कैपिटल होनी चाहिए। अगर चालीस हज़ार रुपये सभी की कैपिटल होनी चाहिए तो हम क्या करें, हमारा सीधा सा है, ए की कैपिटल अभी एक लाख रुपए है, होनी कितनी चाहिए चालीस हज़ार रुपये, तो ये साठ हज़ार रुपये क्या कर ले, विड्रॉल कर लेगा। ठीक है, अब जो बी की कैपिटल जो है वो है चालीस हज़ार रुपये, होनी कितनी चाहिए चालीस हज़ार रुपये, तो बी कुछ नहीं करेगा। सी की कैपिटल कितनी है नेगेटिव बीस हज़ार रुपये, होनी कितनी चाहिए चालीस हज़ार रुपये, तो ये ऐड करेगा कितना साठ हज़ार रुपये। और इसके लिए कुछ क्वेश्चन में बोला भी गया है, क्वेश्चन में क्या बोलता है देखिए, capital account of partner will be proportion of their new profit sharing ratio, for the purpose current account will be opened. और इसके लिए हम उनसे पैसे नहीं मांगेंगे, उनके उनको कहेंगे करंट अकाउंट ओपन करो, और जो ट्रांसफ़र किया जाएगा करंट अकाउंट से ट्रांसफ़र किया जाएगा, ना कि कैश अकाउंट से। कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो हमारे पास ए है, ए विड्रॉल करेगा वो कैपिटल करंट अकाउंट से विड्रॉल करेगा, और ये इंट्रोड्यूस करेगा, ये करंट अकाउंट से इंट्रोड्यूस करेगा। तो हमारे पास क्या होगा, देखो ए की कैपिटल कम हो रही है, अगर किसी की कैपिटल कम हो तो हम क्या करते होते हैं, डेबिट करते होते हैं। तो एज कैपिटल अकाउंट को आप डेबिट कर देंगे, और किससे करेंगे, बैंक से नहीं, करंट अकाउंट से। एज करंट अकाउंट से आप क्रेडिट कर देंगे कितना, साठ हज़ार रुपये। तो इसने क्या कर लिया है, उसकी डिक्रीज हुई है, हमने क्या कर दिया है, डिक्रीज कर दिए, डिक्रीज दी कैपिटल। ठीक है, उसी तरह हमारे पास दूसरा जो था partner, सी partner जो था, सी partner के लिए देखिए क्या करते हैं, उसकी कैपिटल हमारी इंक्रीज हो रही है, तो हम सी को कैपिटल को क्रेडिट करेंगे और करंट अकाउंट को डेबिट कर देंगे। तो कर देते हैं C's current account debit to C's capital account, कितने से, साठ हज़ार रुपये से। हमने साठ हज़ार रुपये यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है। तो सो कर देते हैं बीइंग कैपिटल introduce by C, तो सी ने ये कैपिटल इंट्रोड्यूस की है। इस तरह से हम ये क्वेश्चन करेंगे। बड़ा ही आसान क्वेश्चन था। हाँ, क्वेश्चन थोड़े लेंथी ज़रूर हो जाते हैं और उनके पीछे के कॉन्सेप्ट जो है वो हमें पता होने चाहिए। तो अब देखिए हमारे पास एक और क्वेश्चन करते हैं और इस क्वेश्चन, इस क्लास को मैं बहुत ज़्यादा लंबा नहीं बढ़ाऊंगा। तो ये अब हमारा हम सेकंड क्वेश्चन करने जा रहे हैं। तो हमेशा की तरह क्वेश्चन को पहले एक बार पढ़ लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है। अशोक, भीम एंड चेतन, मैं इसको ए बी एंड सी बोलूँगा, were partner in a firm sharing profit loss in the ratio three to one. Their balance sheet जो दी गई है तीन इकतीस तीन दो हज़ार पंद्रह जो दी गई है, उसमें यहाँ पर हमें जनरल रिजर्व देता है और कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं। और आगे कहता है Bhim A B and C decided to share future profit equally. तो ये तो बिल्कुल सेम हमारे पिछले क्वेश्चन जैसा ही हो गया। यहाँ पर हमारे पास ओल्ड ratio three to one है और न्यू रेशियो जो है वो इक्वल है और गुडविल भी सेम ही है। तो यहाँ पर हम ए बी और सी का अगर सेक्रीफाइस रेशियो और गेनिंग रेशियो निकालेंगे तो ए सेक्रीफाइस करेगा वन बाई सिक्स से, बी नील हो जाएगा और सी गेन करेगा वन बाई सिक्स से। तो फिफ्टी थाउजेंड यहाँ गुडविल जो है क्रेडिट होगी और फिफ्टी थाउजेंड गुडविल जो है यहाँ डेबिट होगी, अगर हमें करना पड़े तो। देखो लैंड बिल्डिंग जो है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड रीवैल्यूएटेड की गई है। पहले जो लैंड बिल्डिंग है वो वन लाख रुपीज़ की है, अब one lakh sixty thousand rupees की है। वैल्यू इंक्रीज हो जाती है और डेप्रिशिएट हो गया है बिल्डिंग, जो कि वैल्यू कम हो जाएगी। Creditor twelve thousand were not likely to be claimed. Creditor पहले एक लाख थे, अब बारह हज़ार not likely to be claim का मतलब यहाँ पर है कि हमने माना हुआ था कि एक लाख है, बट बारह हज़ार रुपये के जो क्रेडिटर हैं उन्होंने क्लेम ही नहीं किया, उन्होंने मांगे ही नहीं हमसे, और हमने इस तरह से अपने खर्चों को ख़त्म कर दिया है, हमारी लाइबिलिटी को कम कर दिया है। तो र-, जो रिटर्न ऑफ किया वो लाइबिलिटी को कम कर दिया है। आगे कहता है प्रिपेयर रीवैल्यूएशन अकाउंट। तो ठीक है, हम यहाँ पर आपको जैसे मैंने पहले भी बताया था, तो हम ऑर्डर वाइज हम क्या करते होते हैं, सबसे पहले हम जो है सेक्रीफाइस और गेनिंग रेशियो निकालते होते हैं, जो कि मैंने ऊपर के क्वेश्चन में जैसे निकला हुआ है सेम एज इट इज़ रहेगा। तो सेक्रीफाइस और गेनिंग रेशियो में हमारे पास सेम एज इट इज़ हमारे पास ओल्ड ratio three two by six है ये, और वन है, one by three, one by three, one by three, one by six, one by six, और गुडविल भी सेम, यानी ये जो पोर्शन है हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन में बिल्कुल सेम हो जाता है। आगे हमने निकाल लिया सेक्रीफाइस रेशियो और गेनिंग रेशियो ए और सी का है, वन बाई सिक्स है और वन बाई सिक्स है, और सी ए बी जो है वो कुछ भी नहीं कर रहा है, ठीक है। और हमने कैपिटल का भी गुडविल का भी कर लिया। अब गुडविल का हमारे पास फर्स्ट होता है सेक्रीफाइस गेनिंग रेशियो, दूसरा होता है गुडविल।
तीसरा हमारे पास क्या होता है, देखो हमने याद हो आपको, हम रिजर्व एंड अकोमुलेटेड प्रॉफिट्स को देखते होते हैं। क्या क्वेश्चन में हमारे पास रिजर्व एंड अकोमुलेटेड रिजर्व हैं? हाँ जी है। तो हम इसको क्या करेंगे, एडजस्ट कर लेंगे, ट्रांसफ़र कर देंगे। तो हमारे पास हम ट्रांसफ़र करें तो ट्रांसफ़र करने के लिए हम, हमें क्या करना पड़ेगा, कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमने कैपिटल अकाउंट बना लेते हैं। तो हमने सबसे पहले बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन करें। क्वेश्चन में हमें बैलेंस जो दिया गया है वो दो लाख, एक लाख और पचास हज़ार दिया गया है। क्वेश्चन में दो लाख, एक लाख और पचास हज़ार दिया गया है। तो सबसे पहले हमने रिजर्व्स जो हैं वो ट्रांसफ़र किए। क्वेश्चन में हमारे पास रिजर्व जो थे वो साठ हज़ार थे, तो हम ट्रांसफ़र करें रिजर्व को, हमारे पास तीस, बीस और दस हज़ार हो जाएगा। हमने तीस हज़ार, बीस हज़ार और दस हज़ार। आप ऑर्डर वाइज भी चल सकते हैं, मैं डिसऑर्डर कर दिया मैंने एक तरह से। तो उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन में हम रीवैल्यूएट करते होते हैं, तो रीवैल्यूएट करें, गुडविल का ट्रीटमेंट भी रहता है अभी। तो गुडविल का हमने देखा था पिछले, बिल्कुल same to same previous question की तरह हमारे पास जो यहाँ पर ए है उसके यहाँ लिख देंगे बाय हमारे पास सीज कैपिटल अकाउंट पचास हज़ार और यहाँ लिख देंगे to A's capital account C में लिख देंगे पचास हज़ार। ठीक है, ये भी एडजस्ट हो गया। अब हम रीवैल्यूएट कर लेते हैं। हमें बोला गया लैंड की वैल्यू जो है इंक्रीज हो रही है। अब याद रखिएगा रीवैल्यूएशन अकाउंट एक नॉमिनल नेचर का अकाउंट है, नॉमिनल नेचर का अकाउंट है तो डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, अगर कोई खर्च होगा और अगर लॉस हो तो उसको हम डेबिट साइड में लिखेंगे। Credit all income and gain, अगर कोई इनकम हो जाती है, एसेट बढ़ जाती है तो इधर लिखेंगे। अब लैंड हमारी एसेट है और ये वैल्यू इंक्रीज हुई तो इधर लिखेंगे, तो बाय आप लैंड कर देंगे साठ हज़ार, जितनी वैल्यू इंक्रीज हुई है। और हमारे क्रेडिटर, अब देखो क्रेडिटर कम होने से भी फ़ायदा होता है, फ़ायदा है इनकम है, तो हम यहाँ क्या कर देते हैं, क्रेडिटर जो है उसको भी बारह हज़ार से यहाँ कर देते हैं। इसके अलावा हमारी बिल्डिंग डेप्रिशिएट हुई, डेप्रिशिएट से नुकसान होता है तो हम बिल्डिंग लिख देते हैं यहाँ पर। बिल्डिंग जो है वो छः हज़ार से डेप्रिशिएट हुई है, तो हम बैलेंस निकाल लेते हैं और इसके अलावा कुछ नहीं है, सेवेंटी टू थाउजेंड, तो यहाँ पर भी सेवेंटी टू थाउजेंड, बैलेंसिंग फिगर जो होगी वो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड हो जाएगी। और हम इस जो ये प्रॉफिट होता है डेबिट साइड बैलेंस बचे तो ये प्रॉफिट होता है, ये प्रॉफिट जो है उसको ट्रांसफ़र कर देंगे टू ओल्ड partners capital account A B और सी। मैंने बोला था कि हम मैं इसको ए बी सी ही मान रहा हूँ। तो हमारे पास thirty three thousand, twenty two thousand और इलेवन थाउजेंड आ जाता है। इसको हम कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। मैंने रीवैल्यूएशन का जो प्रॉफिट था ट्रांसफ़र किया thirty three thousand, twenty two thousand and eleven thousand. ठीक है, और हम बैलेंस निकाल लेते हैं। इसके अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है तो हम बैलेंस ही निकाल लेंगे। तो बैलेंस हमारे पास three lakh thirteen thousand, one lakh forty two thousand और यहाँ पर सेवेंटी वन थाउजेंड बचता है। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये बैलेंस लिख लेते हैं। ठीक, one lakh forty two thousand है और सेवेंटी वन थाउजेंड है, और टू बैलेंस निकाल लेते हैं, टू बैलेंस कैरी डाउन, जो कि हमारे पास three lakh thirteen thousand, one lakh forty two thousand और यहाँ कम हो जाएगा जो कि ट्वेंटी वन थाउजेंड। अब इसके बाद हम बैलेंसिंग बैलेंस शीट बनाएंगे। क्वेश्चन में जो कि हमें बोलता है बैलेंस शीट बनाने के लिए, ये जो बैलेंस शीट होती है रिवाइज बैलेंस शीट होती है। रिवाइज बैलेंस शीट का मतलब ये भी एक बैलेंस शीट है, वो भी एक बैलेंस शीट है, बट इस बैलेंस शीट में जो हमें चेंजेस किया है उसको चेंज करने के बाद हमारे पास नई बैलेंस शीट बनेगी। वो कौन-कौन से चेंजेस हैं थोड़ा सा आप देख लें। देखो हमारे पास चेंजेस क्या-क्या थे। लैंड की वैल्यू चेंज हो गई है, बिल्डिंग की वैल्यू चेंज हो गई है, क्रेडिटर की वैल्यू चेंज हो गई है, जनरल रिजर्व ख़त्म हो गया है, कैपिटल की वैल्यू चेंज हो गई है। जो चेंज हो गई है उसको हम चेंज करेंगे और बाकी किसी चीज़ को चेंज नहीं करेंगे। जैसे क्वेश्चन में प्लांट, स्टॉक, डेटर्स, बैंक जो है ये चेंज नहीं होंगे और इधर से ये भी चेंज नहीं होगा। तो ये कुछ आइटम्स हैं चेंज नहीं होंगी, बाकी चेंज हो जाएंगी। तो हम चेंज करके लिख देते हैं। जैसे एसेट साइड में, बैलेंस शीट में एसेट साइड में हम लिख देते हैं लैंड। लैंड की वैल्यू अब एक लाख बीस साठ हज़ार थी, सॉरी, अब लैंड की वैल्यू हमारे पास एक लाख साठ हज़ार थी। ठीक है, और बिल्डिंग की वैल्यू पहले तो एक लाख थी, हमने छः हज़ार डेप्रिसिएशन लगा दिया था, तो अब चौरानवे हज़ार हो चुकी है। बाकी भी एसेट में तो कोई वैल्यू चेंज नहीं होती, जिसमें प्लांट भी एज इट इज़ है हमारे पास, नो चेंज, और स्टॉक जो था उसकी भी वैल्यू में नो चेंज है, और इसके अलावा डेटर्स की वैल्यू में कोई चेंज नहीं था, और इसके अलावा बैंक की वैल्यू में भी कोई भी चेंज नहीं था। ठीक है, ये तो हमने किया। अब इसके बाद हमारे पास देख रहे हो तो एसेट साइड में हमने सारी चीज़ें कर ली हैं। अब लायबिलिटी साइड की तरफ आते हैं। क्रेडिटर चेंज हो चुके हैं, बारह हज़ार कम हुए थे ये वाले। अब bank as it is, general reserve ख़त्म हो चुका है और ये कैपिटल, तो हम ये चीज़ें लिख देते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास हम लिख देते हैं क्रेडिटर्स।
बारह हज़ार कम हो गए तो एट्टी एट थाउजेंड हम हमारे पास हैं। Bills payable as it is है फोर्टी थाउजेंड, रिजर्व ख़त्म हो चुका है, और कैपिटल, कैपिटल में ए बी और सी जो हमने कैलकुलेट की है ये वाली, ये हमारा बैलेंसिंग फिगर लिखा जाएगा तीन लाख तेरह हज़ार रुपये, एक लाख बयालीस हज़ार रुपये और इक्कीस हज़ार रुपये। टोटल किया फोर लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड हमारे पास आता है। दोनों साइड का टोटल करेंगे जो कि हमारे पास छः लाख चार हज़ार आ जाता है और ये मेरे ख्याल से बराबर होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से हम बड़ी आसानी से हमारा जो क्वेश्चन करेंगे जो कि change in profit sharing ratio से रिलेटेड है, और इसमें हमें एक टॉपिक नया मिला जो कि एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल था। तो ये दो क्वेश्चन आज हमने किए हैं। मैं वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करना चाह रहा था। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे और इस चैप्टर से रिलेटेड दो वीडियोज़ और रहेंगी। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे वो शेयर करें। हमारी ईमेल आईडी है A V K R dot commerce at the rate Gmail dot com. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।